सो, दोस्तों intraday trading अगर हमने करनी हो तो कोशिश ये होनी चाहिए कि सिंपल से सिंपल इंडिकेटर यूज करें, बिकॉज intraday trading में हमारे पास टाइम नहीं होता, क्विक डिसीजंस लेने होते हैं और जनरली अगर आप सिंपल इंडिकेटर्स यूज करते हो तो सक्सेसफुल होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। और सिंपल इंडिकेटर्स में सबसे पॉपुलर जो है वो है supertrend. पर supertrend indicator अगर आप intraday में करते हो तो एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है कि जो intraday trading होती है उसमें जल्दी आपको पता लगना चाहिए कि एंट्री कब है और जल्दी पता लगना चाहिए कि एग्जिट कब है। पर जो ये supertrend indicator है, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हो, तो जो इसकी डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स हैं खास तौर पे, उसमें हमें ये पता ही नहीं चलता कि कब एंट्री है कब एग्जिट है। जैसे आप यहाँ देख रहे हो, यहाँ पे मार्केट हालांकि फ्लैट चल रही है पर बहुत सारे ट्रेंड्स आए हैं छोटे बड़े, और intraday के लिए हमारे पास यहाँ पर कोई अपॉर्चुनिटी नहीं आई। तो supertrend में क्या होता है कि जनरली ये आपको एंट्री भी थोड़ी सी लेट बताता है और एग्जिट भी थोड़ा लेट बताता है। तो उससे क्या होता है, अगर आपको एंट्री लेट मिली तो आप प्रॉफिट मिस कर दोगे और एग्जिट अगर आपको लेट मिला तो रेदर आप लॉस ज़्यादा कर दोगे, बिकॉज मार्केट ऑलरेडी दूसरी डायरेक्शन में जा चुकी होगी, आपको ये लेट बताएगा कि आपको मार्केट से एग्जिट करना है। और अगर आप इसकी सेटिंग्स चेंज करते हो कि ये आपको थोड़ा सा क्विकली बताए, तो जनरली जो सेटिंग्स हम यूज करते हैं supertrend की वो इनफ नहीं होती, बिकॉज फिर क्या होता है, फिर इतने ज़्यादा ट्रेड मिलने लग जाते हैं हमें कि हम रेदर बहुत ओवर trading कर लेते हैं और ब्रोकरेज तो कटती है और साथ में हमारे स्टॉप लॉस बहुत सारे हिट होते हैं। तो मैंने क्या किया है कि intraday trading के लिए मैंने supertrend की कुछ ऐसी सेटिंग्स बनाई हैं जिनसे हम इन, supertrend को हम एंट्री के लिए नहीं यूज करेंगे, एंट्री हम करेंगे किसी और इंडिकेटर से, पर supertrend को हम सिर्फ ट्रेंड इंडिकेटर की तरह यूज करेंगे, बिकॉज ये बेस्ट है ये बताने के लिए कि हमने ट्रेंड में बने रहना है या हमने एग्जिट करना है। सो, अगर हम एंट्री दूसरे इंडिकेटर से ले लें, अब दूसरा इंडिकेटर कौन सा होगा? दूसरा इंडिकेटर वो होगा जो हमें बताए कि ट्रेंड शुरू होने वाला है, बड़ा ट्रेंड शुरू होने वाला है, और वो कौन सा हो सकता है, वो है RSI। बिकॉज RSI जिसकी फुल फॉर्म है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडिकेटर, ये बताता है आपको कि कितना फास्ट मोमेंटम आ रहा है, कितना स्ट्रॉन्ग मोमेंटम आ रहा है, चाहे वो अप ट्रेंड की तरफ आए चाहे वो डाउन ट्रेंड की तरफ आए। तो RSI अगर हम यूज करते हैं एज ए मोमेंटम इंडिकेटर, और RSI की वैल्यू जैसे कि 60 से अगर ऊपर जाती है, जनरली बिकॉज RSI जो ऑसिलेटर की तरह होता है, इसकी वैल्यू 0 और 100 के बीच में ऑसिलेट करती रहती है। अगर इसकी वैल्यू 60 से ऊपर जाती है तो हम इसको अप ट्रेंड मानते हैं, और अगर 40 से नीचे जाती है तो हम इसको डाउन ट्रेंड मानते हैं। और 60 से ऊपर जैसे जाएगी तो एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम आएगा, मार्केट ऊपर की तरफ जा रही है। उस समय अगर हम एंट्री लें और साथ में हम एंट्री लेने के बाद हम supertrend यूज करें और supertrend हम यूज करें उसको एग्जिट करने के लिए कि कहाँ एग्जिट करना है, तो अगर supertrend बता रहा है कि बने रहो आप ट्रेड में, तो हम बने रहेंगे, जितनी देर तक वो बताता है हम बनते बने रहेंगे और ट्रेड कंटिन्यू रहेगा, क्योंकि supertrend हमें एक लंबी रैली एंजॉय करने के लिए बहुत बेनिफिशियल है। तो हम अगर रैली बहुत लंबी जा रही है, मान लो intraday जैसे आप कर रहे हो तो सुबह से शाम तक अगर रैली हो रही है, मार्केट एक ट्रेंड में जा रही है, तो आपको supertrend एग्जिट करने के लिए नहीं बताएगा, प्रोवाइडेड आप उसकी सही सेटिंग्स यूज कर रहे हो। तो हम आज इस वीडियो में यही देखने वाले हैं हम कि कैसे सेटिंग्स कौन सी यूज करें और कॉम्बिनेशन अगर हम ट्रेड करते हैं तो किस तरह से हमारी intraday trading बहुत सक्सेसफुल हो सकती है। और साथ में हम बिकॉज बैक टेस्टिंग तो जरूर करके देखने वाले हैं और उससे हमें श्योरिटी हो जाएगी, कॉन्फिडेंस आ जाएगा और हम इसको ट्रेड को अच्छी तरह से कर पाएंगे। तो जल्दी से आप वीडियो सब्सक्राइब कर लो अगर आपने नहीं किया, और हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, अब हम देखते हैं bank nifty के चार्ट में इस strategy को बैक टेस्ट करके, और यहाँ पर मैंने फाइव मिनट का चार्ट देख रहे हैं, फाइव मिनट टाइम फ्रेम है और intraday के लिए five minute is the best one. और उसके बाद हम कॉम्बिनेशन क्या कर रहे हैं, supertrend यूज कर रहे हैं और साथ में RSI यूज कर रहे हैं। तो ये supertrend है। supertrend के बारे में आपको पता होगा कि अगर इसमें ये रेड लाइन आती है तो उसका मतलब डाउन ट्रेंड है, और अगर ये ग्रीन लाइन आती है तो इसका मतलब अप ट्रेंड है। अगर ग्रीन लाइन होती है, जैसे ही ग्रीन से रेड में कन्वर्ट होती है आपने एंट्री करनी होती है डाउन ट्रेंड के लिए, और रेड से जब ग्रीन कन्वर्ट होती है तो हमने एंट्री करनी होती है अप ट्रेंड के लिए। तो ये supertrend के लिए ये इसको ट्रेड करने का ये एक मेथड है। और RSI जनरली हम ट्रेड करते हैं तो RSI को हम प्लॉट कर सकते हैं, इंडिकेटर्स में जाके हम RSI चूज कर सकते हैं और RSI ऐड हो जाएगा नीचे। और RSI हमने सेटिंग करनी है 60 और 40 की। 60 और 40 की सेटिंग का मतलब है 60 से ऊपर जाएगा तो हमने अप ट्रेंड के लिए एंटर करना है, और 40 से अगर नीचे जाएगा तो हमने डाउन ट्रेंड के लिए एंटर करना है। तो ये 60 और 40 के जो थ्रेशोल्ड हैं, ये जो रेड और ग्रीन में आप देख रहे हो, ये थ्रेशोल्ड्स की मार्किंग है, ये आप चूज कर सकते हो। RSI में जाके अगर आप सेटिंग्स करते हो तो आप 60 और 40 की यहाँ पर चूज कर सकते हो सेटिंग्स, और इस तरह से आपको ये प्लॉट बन के सामने आ जाएगा। और इसमें हमने क्या देखना है, ये जो ब्लू कलर की जो लाइन है ये RSI की लाइन है, और अगर ये रेड को क्रॉस करके ऊपर जाती है so that is the time जब हमने एंटर करना है ट्रेड में, अगर ट्रेड अप ट्रेंड में है तो। अप ट्रेंड के लिए एंट्री हमने कब करनी है, जब ये इस थ्रेशोल्ड को 60 के थ्रेशोल्ड को तोड़कर RSI ऊपर जाता है, दैट इज द टाइम हमने एंटर करना है। और एंटर करने के बाद एक बार आपने एंटर कर लिया, उसके बाद आपने बने रहना है ट्रेड में, प्रोवाइडेड supertrend आपको ना बता दे कि आपने एग्जिट करना है। बस एक कंडीशन इसमें ये है कि ये जो ट्रेड करना है हमने, जो RSI है मॉर्निंग में स्टार्टिंग में फर्स्ट चीज ये नहीं होनी चाहिए कि RSI अगर आपको बता रहा है ऑलरेडी, आपने जैसे ही मार्केट खुलती है और RSI बता रहा है कि मार्केट अप ट्रेंड में है, that time you don't have to enter. क्योंकि उस समय क्या होता है, जनरली जब मार्केट खुलती है तो बहुत सारी वॉलेटिलिटी होती है मार्केट में। कई बार क्या होता है कि मार्केट एकदम से गैप अप खुलती है या गैप डाउन खुलती है और उसके बाद मार्केट वो गैप फिल कर देती है। यानी कि अगर मार्केट गैप अप खुलती है और उसके बाद एकदम प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है और मार्केट नीचे आ जाती है, तो क्योंकि वहां पर बहुत सारे अलग-अलग ट्रेड्स हो रहे होते हैं, तो जो मार्केट में अगर आप trading करनी है तो आप पहले 15 मिनट तो स्किप कर दो। तो अगर ऐसा होता है कि मार्केट खुली और RSI की वैल्यू 60 या 40 के ऊपर या नीचे है, इन दैट केस आपने एंटर नहीं करना ट्रेड में, आपने वेट करना है कि वो 60 और 40 के वापस अपने इस जोन में आ जाए, जो ये मिडल वाला जोन है, इस जोन में वापस एक बार आ जाए। जब ये वापस आ गया और उसके बाद ये दोबारा से 60 या 40 को क्रॉस करके बाहर निकलता है, आपने तभी ट्रेड करना है। तो दैट मीन्स मॉर्निंग का आपने टाइम स्किप करना है। अगर मॉर्निंग में ऐसा होता है कि आरएसआई ऑलरेडी आपको सिग्नल दे रहा है, आपने वो सिग्नल स्किप करना है और आपने वेट करनी है कि दिन में कब सिग्नल मिलता है। और यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आरएसआई ने सिग्नल दिया, दिन में आरएसआई की वैल्यू 60 से ऊपर यहाँ पे गई है। जैसे ये ऊपर गई है, आपने साथ में ये देखना है कि जो ये supertrend है ये भी आपको ऑलरेडी सिग्नल दे रहा हो, उस समय आपने एंटर करना है और आप यहाँ पर एंटर कर सकते हो। और अब आप जो एग्जिट करना है वो आप तब करोगे जब ये supertrend बताएगा कि एग्जिट करना है। तो आप इस तरह से इस ट्रेड में राइट कर सकते हो। ये छोटा सा ट्रेंड था, पर बड़े ट्रेंड्स भी बहुत आएंगे। ये वाला जो ट्रेंड है हमने स्किप कर देना, because as I told you ये मॉर्निंग के टाइम पे आया, तो इस ट्रेंड में हम एंटर नहीं करेंगे on the safe side, because हमें यह है कि स्टॉप लॉस कम से कम हिट हो। जनरली trading में सक्सेसफुल वही होता है जो अगर प्रॉफिट लेता है, चाहे थोड़े से कम ले ले, लेकिन उसके स्टॉप लॉसेस कम हिट होने चाहिए। लॉन्ग रन में आप तभी चल पाते हो अगर आपके स्टॉप लॉसेस कम हिट होते हैं। इससे आपका मोराल बना रहता है, कॉन्फिडेंस बना रहता है। तो आप देखो यहाँ पर, यहाँ पर आरएसआई की वैल्यू 60 से ऊपर जा रही है, यहाँ पर आप एंटर कर जाओगे और आप ये यहाँ पर ट्रेंड कंटिन्यू कर सकते हो। ये ट्रेंड छोटा है, इसमें ज़्यादा ट्रेंड में बहुत अपवर्ड मूवमेंट नहीं आई है, बट ये एक ट्रेंड फिर भी है, कुछ प्रॉफिट इसमें आपको मिल जाएगा। फर्दर आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर भी एक छोटा सा ट्रेंड आया और साथ में आप जैसे ही आप एंटर करते हो, एग्जिट आपने कब करना है, एग्जिट आपने तब करना है जब supertrend आपको बताएगा। तो आप यहाँ पर भी ये ट्रेंड राइड कर सकते हो। ये पूरा intraday ट्रेंड है जो आप राइड कर सकते हो, प्रॉफिट इसमें से ले सकते हो। एक चीज का आपने ध्यान रखना है, जब आप optionbuying कर रहे हो तो अगर एक्सपायरी बहुत नज़दीक है तो आप कोशिश करो कि आप बहुत नज़दीक की एक्सपायरी का जो भी ऑप्शन है वो बाय मत करो, आप नेक्स्ट एक्सपायरी का करो, बिकॉज अगर बहुत इमीडिएट एक्सपायरी का करोगे तो थीटा डीके बहुत फास्ट होगा और अगर आपको इस तरह का ट्रेंड मिलेगा जिसमें थोड़ा स्लो अपवर्ड मूवमेंट आ रही है ओवर द डे, तो ये भी हो सकता है बिकॉज एक्सपायरी बहुत नज़दीक है तो रेदर देन प्रॉफिट आपको लॉस हो जाए। हालांकि मार्केट अप गई फिर भी आपको लॉस होता है, बिकॉज options की जो वैल्यू है वो ज़्यादा बढ़ेगी नहीं। options की वैल्यू बढ़ेगी पर साथ साथ वो घटेगी भी बिकॉज ऑफ थीटा डीके। और कई बार क्या होता है, थीटा डीके फास्टर होता है और जो मूवमेंट है, जो मार्केट की मूवमेंट है, जो डेल्टा मूवमेंट है वो सब कम होगी और तो रिजल्ट ये होगा कि आपको लॉस हो जाएगा। इसलिए थोड़ा दूर की एक्सपायरी लो, नेक्स्ट वीक की एक्सपायरी लो। अगर आपकी इस जो नियरेस्ट जो एक्सपायरी है वो ऑलरेडी एक या दो दिन पर ही है तो नेक्स्ट की एक्सपायरी लेनी है। अब हम और पीछे जाके देखते हैं इसमें और फर्दर कितना बेनिफिट है।
तो और पीछे जाके बैक टेस्टिंग करके देखते हैं। तो यहाँ पर आप देखो बहुत ही अच्छा आपको एक एंट्री पॉइंट मिल रहा है और ये एंट्री आपने समवेयर हेयर यहाँ पर ले ली और ये आपको ट्रेंड मिल गया। यहाँ पर 3:30 पीएम हो गया, मार्केट का एग्जिट का टाइम है, बट बहुत ही अच्छा आपको रिटर्न आ जाएगा। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पे भी आपको 60 के ऊपर RSI की वैल्यू गई, आपने यहाँ एंटर किया और आप यहाँ एग्जिट कर जाओगे। जैसे ही supertrend आपको इंडिकेशन दे रहा है और इस समय आप एग्जिट कर जाओगे और ये आपको प्रॉफिट मिल जाएगा। आप देख रहे हो स्टॉप लॉसेस हिट नहीं हो रहे हैं। अगेन द फंडा इज कि हमने स्टॉप लॉसेस को बहुत कम कर देना है, स्टॉप लॉसेस कम से कम हिट हो, चाहे हमें प्रॉफिट बड़े ना मिले, पर रिजल्ट ये होगा कि हमारा जो trading जर्नी है वो बहुत स्मूथ हो जाएगी। और यहाँ पर भी आपको RSI ने बताया और आपने यहाँ पे एंट्री की और आपको आई थिंक बहुत स्मॉल सा प्रॉफिट मिल जाएगा। और यहाँ नीचे का ट्रेंड है, लेकिन अगेन ये जो नीचे का ट्रेंड है ये हम एंटर नहीं करेंगे बिकॉज ये मार्केट की एंट्री पर ही है, मार्केट की स्टार्टिंग टाइम पर ही है। और फर्दर देखें पीछे जाके, सो ये देखो आप यहाँ पर भी कुछ अच्छे आपको अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं। ये एक अपॉर्चुनिटी मिली है, यहाँ पर RSI ऊपर गया और साथ में आपको supertrend ने भी बताया, तो आपने इतना प्रॉफिट यहाँ पर ले लिया। और यहाँ पर भी आपको एक अपॉर्चुनिटी मिली है, साथ में आपको supertrend ने भी बताया, आपने प्रॉफिट यहाँ पर ले लिया। अब ये जो supertrend की सेटिंग्स है ना, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। supertrend की जो सेटिंग्स मैंने ले रखी है वो है three one point five, three by one point five. तो इसमें ये है ATR एवरेज ट्रू रेंज और ये है मल्टीप्लायर। ये दो सेटिंग्स आपने लेनी है इस strategy के लिए। और ये जो मैंने सेटिंग्स ली हैं ये इस तरह से लिए हैं कि जो supertrend है वो हमें एग्जिट जल्दी बताए। एग्जिट बहुत ज़रूरी है कि हमें जल्दी पता लगे, ताकि ऐसा ना हो जब मार्केट का ट्रेंड चेंज होता है तो जो प्रॉफिट हमने अचीव किया वो सारा प्रॉफिट हमारा चला जाए। तो इसलिए हमें जल्दी पता लगना चाहिए कि कब हमें supertrend जल्दी बताए और हम जल्दी उस ट्रेड में से बाहर निकल जाएं। तो ये सेटिंग्स बहुत यूजफुल हैं इस कॉम्बिनेशन के लिए, बिकॉज हमने RSI यूज किया है एंट्री के लिए और एग्जिट के लिए यूज किया supertrend. जनरली क्या होता है, हम supertrend दोनों के लिए यूज करते हैं, एंट्री के लिए भी और एग्जिट के लिए। इसीलिए हमारा supertrend इतना सक्सेसफुल नहीं होता, बिकॉज मार्केट हर समय एक ट्रेंड में नहीं होती। मार्केट तो बहुत टाइम पर एक रेंज बाउंड ही होती है, एक साइडवेज मार्केट होती है, और साइडवेज मार्केट में supertrend काम नहीं कर पाता, बिकॉज supertrend आपको थोड़ा लेट बताता है एंट्री और थोड़ा लेट बताता है एग्जिट, और उससे बार बार आपके स्टॉप लॉसेज हिट हो जाते हैं और बहुत छोटे ट्रेड्स मिलते हैं और रेदर आपके लॉसेज बढ़ जाते हैं। इसलिए supertrend को हम उस तरह से यूज नहीं करेंगे, supertrend ओनली फिर एग्जिट के लिए यूज करेंगे और एंट्री के लिए यूज करेंगे RSI, बिकॉज RSI जैसा इंडिकेटर एंट्री बताने के लिए, मोमेंटम बताने के लिए और कोई ऐसा इंडिकेटर नहीं है जितनी अच्छी तरह से RSI इमीडिएटली आपको बता सकता है कि मार्केट में इस समय एंट्री कर लेनी चाहिए, बिकॉज एक बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग ट्रेंड आ रहा है। RSI की रेंज जब तक 60 और 40 के बीच में रहती है, दैट मीन्स मार्केट साइडवेज है, तो हम बचे रहते हैं। देखो काफी देर तक मार्केट साइडवेज हो रही है, हम बचे रहते हैं उस तरह की सिचुएशन से।
और थोड़ा सा देख लेते हैं एक बार पीछे बैक टेस्टिंग में कि कैसे इसमें रिजल्ट्स आ रहे हैं। तो आप देखो काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं और बड़े बड़े ट्रेंड्स भी हैं जो जो सारे बड़े ट्रेंड्स हैं, आप कोई भी बड़ा ट्रेंड मिस नहीं करोगे। यहाँ पर देखो आपको बहुत अच्छा एंट्री पॉइंट मिल गया, ये 60 से ऊपर गया RSI और आप supertrend ऑलरेडी बता रहा था, आपने लिया यहाँ पर और यहाँ पर supertrend ने आपको बताया कि एग्जिट करना है, आप बहुत ही अच्छा प्रॉफिट आप ले सकते हो। और यहाँ पर भी आपको मिल रहा है, यहाँ पे 40 से नीचे गया RSI, यहाँ पे आप एंटर कर लोगे और देन अगेन आप ये थोड़ा सा यहाँ तक, मुझे लगता है इसमें शायद आपको बहुत प्रॉफिट नहीं मिलेगा पर लॉस भी नहीं मिलेगा, that is the best point. और यहाँ पर ये वाली एंट्री हम नहीं ले पाएंगे, एज आई टोल्ड यू कि मॉर्निंग के टाइम पे अगर ऑलरेडी मार्केट अगर गैप डाउन या गैप अप खुलती है तो उसमें RSI ऑलरेडी आपको रेंज दिखाएगा, ऑलरेडी आपको एक एंट्री पॉइंट दिखाएगा, पर फिर भी आपने वो ट्रेड नहीं लेना बिकॉज मॉर्निंग टाइम में वोलेटिलिटी हाई होती है। तो आई होप दोस्तों आपको मजा आया होगा। स्ट्रेटजी बहुत सिंपल है, आप intraday trading कर सकते हो इससे और supertrend और RSI का कॉम्बिनेशन यूज कर सकते हो। अपने दोस्तों को जरूर आप ये शेयर कीजिएगा स्ट्रेटजी और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और मिलते हैं इस तरह के एक और वीडियो में। जय हिंद।